शीहां उपर को समझाया कि जिन रिष्टेदारों को खुश करने के लिए तु इन बक्रों की हत्या करेगा इसका लेखा तुझे अकेरे देना पड़ेगा जितने छूरियां इनके उपर चलेगी उतनी छूरियां तुझ पर धर्म राज चलाएगा जम्दूद चलाएगा और जिन रिष्टेदारों को बच्चों को घरवालों को खुश करने के लिए तु ये पाप करने जा रहा है वहाँ पर एक भी तुझे दिखाई नहीं देगा जो तुरी सहायता करेगा भार्चे बोलिये धन गुर्णाने करेगा सुख ये लोग भोगेंगे खाकर दुख तुझे भोगना पड़ेगा जादी हो हम शीर गुरु गुर्णाने करेगा जा रही होती है और दूसी तरफ बार सैंकडों मुर्गियां कट रही होती है रिष्टेदार को खुश करने के लिए और हम सारे इस लोगों से कहते हैं आओ जोड़े को असीस दो जिनकी शादी हो रही है पाठ्चा कहते हैं कैसी मुरफ्ता जैसी बाते करते हैं भगवान जो चीटी तक की फर्याद सुनता है उसे अंदर गुर्बानी सुनाई दे रही होगी या बार मुर्गियों की छड़ परहट उनके चीखने पुकारने की यहां सुनाई दे रही होगी अगर लोगों की असीस लगती है तो क्या जानवरों की बसीस नहीं लगती है तीन चार दिन पहले यह कथा आई थी मुहम्मद तुखलक बात्षा बात्षा कैसे बना एक हिर्नी ने अर्दास की निरंकार से कि इसने मेरे बच्चे पर दया की है एक आम इंसान को निरंकार ने बात्षा बना दिया जार से मुझेगों को पानी पिला निकाल कर पुए्टे के पृल्लों को पानी पिलायाए था राइबा ने मक्य श्रीफ झा रही थी मक्य मंदीना दर्षन करने के लिए जब सारे लोग उसके साथ वाले आगे पहुंचे काबा नहीं था वहाँ पे काबा कई किलो मुटर दूर राइबा को दर्शन देने पहुंच गया कि तुने दया की है जानवर के उपर जिस हीरते में दया नहीं वो कभी प्राप्ति नहीं कर सकता साथ से नहीं कभी नहीं किसी हालत में नहीं ये गलत फह्मी में मत रहने कि हम जानवरों को मार कर खाते जाएं चाहे कितना मर्जी नाम जपलो चाहे कितना मर्जी दान पुन कर लो कोई लाभ नहीं होगा प्राइब से वह लिए धन गुर्णाने धन गुर्णाने जों सब में खुदाए कहते हो, क्यों मुर्गी माने